है Hotel Restaurant Association of Rajasthan, उसके भी अध्यक्ष हैं। मैं कुलदीप सिंह जी का हार्दिक स्वागत करता हूं। नमस्कार कुलदीप सिंह जी।
नमस्कार संजय जी।
आ, सर, आज की तारीख में जहां देखे वहां हर चैनल पर देखिए कोरोना का कहर छाया हुआ है। पहले हम सोचते थे कि खाली चाइना में ही होगा, लेकिन आज भारत में और उसके बाद jaipur में, Rajasthan में एक बड़ी महामारी के रूप में कोरोना ने अपना कहर ढा रखा है। चारों तरफ त्राहिमाम त्राहिमाम हो रही है, जनता अपनी तरफ से कोशिश कर रही है, सरकार अपनी तरफ से कोशिश कर रही है। तो चूंकि आप पर्यटन क्षेत्र में काफी अरसे से जुड़े हैं, मैं मेरा सबसे पहला आपसे सवाल यही है कि वर्तमान में पर्यटन क्षेत्र का पिछले एक डेढ़ दो महीने में आपके आपसे टूर ऑपरेटर भी हैं और आप Hotel से भी ताल्लुक रखते हैं, आपकी अपनी इस वक्त आज की तारीख में कितना नुकसान कोरोना से हुआ या आज की तारीख में क्या परिस्थिति है पर्यटन की, आप उस पर अगर कुछ प्रकाश डालें तो बड़ी मेहरबानी होगी।
देखिए कौशिक साहब, ये एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति आज विश्व के सामने खड़ी है। ये संक्रमण सिर्फ Rajasthan, jaipur और भारत के लिए नहीं है, पूरा विश्व का, पूरा विश्व इससे त्रस्त है अभी। और भारत में जो पर्यटन आता है, जो पर्यटक आता है, वो विश्व भर से आता है। विश्व भर से जो पर्यटक अभी जिस दौर से गुजर रहा है, उस दौर को देखते हुए लगता नहीं कि अगले एक साल तक वो इसको संभल पाएगा और वो वापस भारत आ पाएगा। उसी श्रृंखला में अगर हम देखें तो जो डोमेस्टिक टूरिस्ट है, जो भारतीय टूरिस्ट जो भारत में भ्रमण करता है, वो खुद आज घर में बैठा है। हर एक व्यक्ति किसी न किसी तरह से त्रस्त है, व्यापार को लेके, परिवार को लेके, अपनी सेहत को लेके, हर आदमी परेशान है आज की तारीख में। सबसे पहले तो मैं आपके माध्यम से Rajasthan सरकार और भारत सरकार का तहे दिल से धन्यवाद देता हूं कि जिस मुस्तैदी से संक्रमण को संभालने में, लोगों को संभालने में और इसका उसको दूर करने में जिस सजगता से लगे हुए हैं, हमारी मेडिकल टीम लगी हुई है, वो वाकई बधाई के पात्र हैं और हम पर्यटन जगत से उनका आभार भी प्रकट करते हैं। जहां तक नुकसान का सवाल है तो मैं आपको बता दूं कि होली के पहले से ही, जब से जनवरी फरवरी से संक्रमण की आशंका चालू हो गई थी बहुत ज्यादा विश्व भर में, तब से संदेह तो यह होने लग गया था कि ये भारत में भी आएगा। और जब से भारत में इसने दस्तक दी है और जब jaipur में पहला इटालियन पर्यटक आया था सामने और जब उसकी पत्नी भी सामने आई थी, तब से लेके निरंतर बुकिंग्स में कैंसिलेशंस आने चालू हो गए जो पूर्व में बुकिंग की गई थी। और ये कैंसिलेशंस कोई अभी तीन माह के लिए नहीं, ये पूरे सीजन के लिए चालू होगी कैंसिलेशंस अब। तो कुल मिला के जो फरवरी से लेके जो डाउनफॉल बिजनेस में आया है और जो तक चलेगा, उसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि पिछले कुछ दिनों से सारी होटलें Rajasthan की खाली हो चुकी है, सारे रेस्टोरेंट्स बंद हो चुके हैं, सारे गाइड्स घर बैठ चुके हैं, टैक्सियां गैरेजेस में खड़ी है या जहां उनकी पार्किंग स्थल वहां खड़ी है, टूर ऑपरेटर सब घर पे बैठ गए हैं, किसी के पास एक रुपए का काम नहीं रह गया है। खर्चे सबके सामने खड़े हैं। नुकसान का आंकलन आमदनी से नहीं करके इसे खर्चों से अगर हम लगाएं तो ये एक बहुत ही भयंकर स्थिति है।
खर्चे में आप देख लीजिए कि स्टाफ की तनख्वाहें बाकी हैं कईयों की, जो स्टाफ सारा छुट्टी पे गया है, सरकार ने बोला है पेड लीव दी जाए। संस्थाओं के पास पैसे नहीं है, वो कैसे पेड लीव करेंगे, ये एक बहुत बड़ा विषय है। टूर ऑपरेटर्स ने गाड़ियों के लिए अपना बैंक लोन ले रखा है, होटल ने होटल बनाने के लिए बैंक लोन ले रखे हैं, Restaurant वालों ने बैंक लोन ले रखे हैं, उसकी ई एम आई एक तारीख के बाद सामने खड़ी होनी है।
जी
वो एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है क्योंकि आमदनी जीरो हो गई है, खर्चे वहीं खड़े हैं। तो सरकार से यही दरख्वास्त है कि इसके ऊपर थोड़ा ज्यादा ध्यान देके और इसको जिस तरह से भी सुलभ करा सकें, ये पर्यटन को बचा सकता है।
जी अभी थोड़े दिनों पहले मैंने कहीं सुना था कि आपने मुख्यमंत्री के थ्रू वित्त मंत्री को एक पत्र लिखा है, उसमें पर्यटन क्षेत्र से लेकर और Hotel Industry से लेकर अन्य क्षेत्रों के बारे में कई तरह की रिबेट्स के लिए आपने कोशिश करी है। तो आपको क्या लगता है कि आज जो जो निर्मला सीतारमन जी ने आज दिन में जो एक इंटरव्यू आया था, उससे आपको लगता है कुछ आपको कुछ आस बढ़ी है? उस निर्मला जो निर्मला सीतारमन जी जो हमारी वित्त मंत्री है, उन्होंने आज दिन में ही काफी घोषणाएं करी हैं, उनसे लगता है कि अपने आपके पर्यटन क्षेत्र को, Hotel व्यवसाय को कुछ फायदा होने वाला नजर आता है?
संजय जी, आज की जो मीडिया कॉन्फ्रेंस थी माननीय वित्त मंत्री एंड स्टेट वित्त मंत्री की दिल्ली में, वो बहुत ही सकारात्मक थी।
हम्म जी
उससे एक आस बंधी है कि सरकार हमारे दर्द को समझ पा रही है और हमारी Rajasthan सरकार ने भी हमारे जो पॉइंट्स थे उनको दिल्ली को अवगत कराया है, तो उन्होंने उन पॉइंट्स को भी उसमें सम्मिलित किया है। तो एक आस बंधी है और इस आस के भरोसे ही आगे जीवन सुनिश्चित हो पाएगा। अब इसके एक एक बिंदु के ऊपर अगर हम विचार करेंगे तो हमने जो लिखा था सरकार को कि बैंक्स जो ई एम आई और ब्याज लेने को तत्पर खड़ा है उसको कम से कम एक साल के लिए डिफर किया जाए।
जी
उससे क्या है कि जो इस साल की जो किश्तें हैं दो हज़ार बीस इक्कीस की, उसको जब वो लोन खत्म हो रहा है उसके बाद जोड़ लें तो एक साल के लिए वो बढ़ जाएगा। लेकिन इस वर्ष अगर रियायत मिल जाती है तो कोई भी एन पी ए नहीं होगा। जहां तक मैं एन पी ए की भाषा समझ पाया हूँ, it's a commercial murder या कमर्शियल सुसाइड। अगर एन पी ए कोई होता है तो जीवन में कभी भी नहीं ले पाएगा, वो सिबिल में भी आ जाएगा, कभी लोन नहीं ले पाएगा, कभी उसकी प्रोग्रेस नहीं हो पाएगी।
जी
इसके लिए सरकार को तत्पर तत्परता से ध्यान देना चाहिए और इसके ऊपर जितना जल्दी निर्णय ले सके वो Industry को बहुत बड़ा लाभ देगा।
जी जैसा कि मैंने उसमें कहीं पढ़ा था कि उन्होंने बोला है कि जो मार्च से जून तक का जो एक जी एस टी है उस पर भी उन्होंने कुछ रिबेट की बात करी है, पर मार्च से जून तक तो व्यवसाय व्यवसाय वैसे ही नहीं रहेगा। तो आपको लगता है कि ये जी एस टी में इसकी घोषणा करना कोई बहुत महत्वपूर्ण कोई घोषणा मानी जा सकती है?
नहीं, जिनका जी एस टी रिफंड लेना बकाया है उनको मिल जाए वो बहुत बड़ा काम हो जाएगा।
जी
और जो ये तीन महीने का जो चार महीने का जो जी एस टी रिबेट बोला है, इसके अंदर किसी को कोई लाभ होने वाला नहीं, क्योंकि जब व्यापारी नहीं होगा तो जी एस टी हम किसका चार्ज करेंगे और किसका जमा कराएंगे और किसका वसूल करेंगे।
जी जी
जरूरत है कि इसको एक साल का लें। ये प्रॉब्लम कोई आज खत्म होने वाली नहीं है। जिस हिसाब से यूरोप में भी अभी तक बढ़ रही है, भारत में दिन ब दिन बढ़ रही है, सरकार के इतने प्रयास हैं कि इसको रोका जाए, बट कुछ हमारे लोगों की ही गलतियां हैं कि वो इसके ऊपर ध्यान नहीं दे रहे हैं, इसको इतनी गंभीरता से नहीं ले रहे हैं।
जी
वो सड़कों पे आज भी निकल जाते हैं जबकि लोगों को घरों में रहने की हिदायत दी जा चुकी है। तो इसका बढ़ने का भय थोड़ा और भी ज्यादा है, बरकरार है। तो इसलिए इसको एक साल के लिए लेके चलना पड़ेगा। एक साल तक व्यापार व्यवसाय जो है वो बुरी तरह से क्षतिग्रस्त रहेंगे, उनको संभालना संवारना बहुत जरूरी है। हमने Rajasthan सरकार से भी निवेदन किया है कि आबकारी नीति में जो पिछले वर्ष हमने सरकार को फीस जमा करा दी थी, उसी फीस को इस वर्ष भी मान्यता दे दें, ताकि इस वर्ष किसी से कोई फीस नहीं ली जाए। क्योंकि जब हम फीस जमा कराएंगे और बार लाइसेंस लेंगे तो बार कहाँ चलाएंगे और कहाँ शराब खरीद के बेचेंगे, किसको बेचेंगे जब पर्यटक ही नहीं होगा। तो ये एक बहुत बड़ी दुविधा हमारे सामने खड़ी हो चुकी है। सबसे बड़ी दुविधा है कौशिक साहब हमारे सामने, वो है बिजली को लेके। हम आज तक कहते आए हैं, कई सदियों से सालों से कह रहे हैं कि ये पर्यटन उद्योग है। उद्योग का दर्जा इसको न तो केंद्र ने आज तक दिया है, न राज्य ने आज तक दिया है। हम विनती कर रहे हैं गहलोत सरकार साहब से भी और केंद्र की सरकार को भी कि आप इसको उद्योग का दर्जा दीजिए। बिजली के अंदर जो न्यूनतम राशि वसूली जाती है उसको बंद कर दीजिए, क्योंकि हमारी स्थिति नहीं है अभी कुछ देने की। जब तक उद्योग को उद्योग का दर्जा नहीं मिलेगा तब तक उद्योग उद्योग के समर्पित भाव से कार्य नहीं कर पाएगा। इसके लिए बहुत आवश्यक है कि सरकार दो कदम आगे चले, समय आने पर हम चार कदम उनके साथ आगे चलेंगे। सत्तर साल से जब से पर्यटन शुरू हुआ है, देश आजाद हुआ है, पर्यटन में जितने लोग सम्मिलित हुए हैं, जिन्होंने एक एक कमरा खड़ा किया है, अपना एक एक गाड़ी से अपना बिजनेस चालू किया है, एक एक मोन्यूमेंट दिखा के चालू किया है, एक एक मोन्यूमेंट एक एक संस्था ने खोला है, उन लोगों ने सरकार को दिया है। आज समय है कि सरकार से हम मांग रहे हैं कि हमें आप नगद मत दीजिए, बट कुछ वसूलिए मत, एक साल के लिए आप हमको फ्री कर दीजिए। आज टैक्सी का जो ट्रांसपोर्ट का जो टैक्सेशन है वो कितना भारी पड़ रहा है, कोचेज जो खरीद के लोगों ने लगा रखे हैं टूरिस्टों की सुविधाओं के लिए, उसके ऊपर कितना भारी पड़ रहा है, और होटलों के ऊपर जो कर्जे लेके होटलें बनाई हैं पर्यटकों को लाने के लिए, रखने के लिए, उससे सरकार को जी एस टी कमा के मिल रहा है, लाखों करोड़ों लोगों को रोजगार मिल रहा है। लोग बेरोजगार हो जाएंगे अगर सरकार ने इसको इतनी गंभीरता से नहीं लिया जितनी गंभीरता से हमने इसको पेश किया है। तो हमारी जो गंभीरता से पेश करना है, जो हमारे एक एक बिंदु हमने सरकार को दिया, उसके ऊपर हर बिंदु के ऊपर उनको गंभीरता से विचार करना पड़ेगा, और हर बिंदु जायज है, एक भी बिंदु नाजायज नहीं है उसमें। हमने कहीं पे भी अननेसेसरी डिमांड नहीं करी है, सारी नेसेसरी डिमांड करी है। आज आप देखिए कौशिक साहब, आप इस पर्यटन व्यवसाय से इतने सालों से जुड़े हैं, आपका हाथी का महावत हो गया, हाथी की रखवाली हो गई, आपके जीप वाला हो गया, आपका टैक्सी वाला हो गया, आपका मोन्यूमेंट का आदमी हो गया, मोन्यूमेंट हो गया, स्टाफ हो गया, आपके सारे खर्चे गाइड का हो गया, एस्कॉर्ट का हो गया, Hotel का हो गया, Restaurant का हो गया, हर चीज वेटर हो गया, हर चीज की तनख्वाह, हर चीज का रख रखाव, हर चीज सामने खड़ी है, आपके सारे खर्चे खड़े हैं, आप क्या धोगे, क्या निचोड़ोगे, इस कुछ नहीं कर पाओगे। इसके लिए सरकार को और ज्यादा जेनरस होना पड़ेगा। वक्त आने पर हम सरकार के साथ उतने ज्यादा जेनरस होंगे कि सरकार इसका अंदाजा भी नहीं लगा सकती। हम कमाएंगे तो हम सरकार को दुगना देंगे, लेकिन आज की तारीख में हमको सरकार को हमें संभालना बहुत जरूरी है। सरकार हमारी है और हम सरकार से अपेक्षा करते हैं, और सरकार संवेदनशील है, सरकार ने बड़ी मुस्तैदी से काम किया है और कर रही है। मेडिकल टीम, सरकार को हम सलाम करते हैं कि उन्होंने इतना बढ़िया तरीके से, सजगता से, गंभीरता से इस स्थिति को, कोरोना वायरस की जो संक्रमण फैल रहा है इसको रोकने के अंदर जो प्रयास जारी है, उसके लिए हम इनके तहे दिल से आभारी हैं। लेकिन साथ में जो बेरोजगारी बढ़ेगी, जो बेरोजगारी के पीछे फिर पचासों चीजें बढ़ेगी, उन सब पे नियंत्रण करना भी उतना ही आवश्यक है।
हाँ सर, आ रहा है
अब आप बताएं। हाँ
सर। मे, मेरा आ, जी मैं मैं कह रहा था सर, ये तो वित्त मंत्री जी की बात हो गई।
हाँ सर,
अब आप अब मैं कर सकता हूँ, जैसे आज शाम को प्रधानमंत्री जी का एक भाषण आने वाला है, शाम को प्रधानमंत्री जी आठ बजे कुछ घोषणा करने वाले हैं, तो प्रधानमंत्री जी से आपकी क्या अपेक्षा है? क्योंकि पर्यटन मैंने सुना है Rajasthan के लिए लाइफ लाइन है, डॉलर अर्निंग बिजनेस है, इतने लोगों को रोजगार देता है, तो प्रधानमंत्री जी से आपकी कुछ ऐसी आशाएं हों जो आपको लगता है कि वो अगर आपकी आवाज सुन रहे हो या कहीं पे भी जो लगता हो अगर आपकी आशाएं हों तो वो किस तरीके से क्या क्या चाहते हैं प्रधानमंत्री जी के उद्घोषण में आज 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 शाम वाले में?
देखिए, प्रधानमंत्री जी का जो उद्घोषण है उसके लिए पूरा देश ही नहीं पूरा विश्व भी इंतजार करता है। और उसके अंदर जो है सबसे बड़ी चीज ये है कि हमारे प्रधानमंत्री पर्यटन विषय को बहुत भली भांति समझते हैं। Can you hear me?
जी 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 आ रही है सर, आप सॉरी वो बीच में इंटरप्शन आ रहा था।
है ना? तो हाँ जी, हाँ जी, तो प्रधानमंत्री जी जो हैं वो पर्यटन विषय को बहुत अच्छी तरह समझते हैं और बहुत गंभीरता से लेते हैं।
जी जी जी
इसीलिए वो नए नए पर्यटन के जो डेस्टिनेशंस हैं उनको तैयार करने में भी बजट रखते हैं, देते हैं। और साथ में उन्होंने लोगों को भी कहा है कि वो कम से कम पंद्रह मॉन्यूमेंट देखें, उसे जुड़ें, बच्चों को इससे जोड़ें।
जी
तो इसका मतलब उनकी पर्यटन की तरफ एक पैनी नजर है और जो आने वाले वर्षों में बहुत अच्छे नतीजे भी देगा। तो प्रधानमंत्री जी से हम ये अपेक्षा करते हैं कि जो निर्मला जी सीतारमण वित्त मंत्री जी ने जो घोषणा करी, करी है उसको और डिटेल वे में वो बता दें।
जी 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 जी
और जो हम चाह रहे हैं कि कोई भी एन पी ए नहीं हो, बैंक हमारा साथ दे, हम बैंक का साथ देते हैं। तो पर्यटन को लेके प्रधानमंत्री जी से यही घोषणा है कि, कि अपेक्षा है घोषणा की।
कि एक तो सद्भाव बना रहे बहुत जरूरी है, शांति बनी रहे बहुत जरूरी है, और जितना जल्दी इस कोरोना वायरस पे नियंत्रण पाए तो उससे उसके बाद ही पर्यटन शुरू होगा।
जी।
पर्यटन अब वहां खड़ा हो गया है जहां से उसकी शुरुआत कोरोना के खत्म होने के कुछ समय बाद शुरू होगा।
जी जी
तो प्रधानमंत्री जी से यही आशा है कि जो पर्यटन के लिए जो कार्य करें, उससे पहले कोरोना वायरस के लिए जो कार्य कर रहे हैं उसके अंदर देश का हर एक व्यक्ति प्रधानमंत्री देश के साथ खड़ा रहे।
जी।
हमारे मुख्यमंत्री जी की घोषणा है, आज शहर में भी गाड़ियां बंद है वगैरह, उसके लिए मैं लोगों से भी ये इंतजार करूंगा कि भाई जो मुख्यमंत्री जी ने हमारी घोषणा करी उसके साथ भी लोग खड़े रहें। और जब तक हम सरकार की गाइडलाइंस में नहीं चलेंगे हम विकास की ओर नहीं बढ़ सकते, महामारी पे हम आ, काबू नहीं पा सकते।
जी। काबू नहीं पा सकते,
इसके लिए बहुत आवश्यक है कि हम इन घोषणाओं के ऊपर, गाइडलाइंस के ऊपर बहुत ध्यान दें।
जी। बहुत अच्छा बात कही आपने Kuldeep Singh ji. मैंने मैंने खुद ने सुना है कि प्रधानमंत्री जी ने कहा था अभी थोड़े दिन पहले एक शायद कि भाई आप चाहे विदेश में घूमे कि नहीं पड़े, लेकिन हिंदुस्तान में हर साल पंद्रह दिन के लिए छुट्टी मनाने जाएं या कहीं कहीं मतलब अंतरराज्यीय पर्यटन जिस पर है उस पर उनका विशेष वो रहता है। और उन्होंने बीच में कई तरीके से जो भारत सरकार पर्यटन मंत्रालय है उसके थ्रू बड़ा कैंपेन करा है और हर जगह बड़े पॉपुलर टेक्निकल टेक्निक से भी या जिसको कहते हैं अपने आप में एक अच्छी अच्छी फोटोज डालना, उन्होंने कई तरह के काम किए हैं। तो मुझे लगता है कि उस हिसाब से पर्यटन के प्रति उनका रुझान बहुत अच्छा है। तो अब बाय the way थोड़ी दिन सोच लीजिए, अब अपन जो परिस्थितियां खराब है उनसे हम लड़ रहे हैं, कैसे तैसे हम इससे पार पालेंगे, लेकिन जब इससे सब कुछ पार पालेंगे तो आने वाले सीजन के लिए पर्यटन विभाग को या जो प्राइवेट सेक्टर के लोग हैं इनको किस तरह की तैयारी करनी चाहिए कि वापस जो जिस रफ्तार से पर्यटन अभी चल रहा था उससे बेहतर रफ्तार से चले, तो आपको क्या लगता है कि उसके बारे में क्या तैयारी करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए?
देखिए कौशिक साहब, पर्यटन के विकास के लिए बरसों से हमने देखा है और वर्तमान में भी देखा है कि राज्य पर्यटन विभाग और केंद्र पर्यटन विभाग दोनों में एक बहुत सुंदर समन्वय है और दोनों के समन्वय और अंडरस्टैंडिंग की वजह से ये पर्यटन आगे बढ़ पा रहा है।
जी जी
अगर हम ये कह दें कि मैंने कुछ किया और उसने कुछ किया तो ये संभव नहीं है जब तक कि सरकार साथ नहीं है।
जी
सरकार ने हर पग पे tourism को प्रमोट करने के लिए डोमेस्टिक और international trade fair, road shows, पचासों चीजें करते हैं।
जी
ये इनके पास एक बजट होता है, उस बजट से भी आगे निकल के ये लोग उस पर मेहनत करते हैं।
जी
और पर्यटन डिपार्टमेंट में जुड़े हुए सारे अधिकारी, चाहे राज्य के हों चाहे केंद्र के हों, आपस में मिलकर आगे बढ़ते हैं।
जी
आप जैसे हमारे जी I T भी होता है, राज्य पर्यटन और केंद्र पर्यटन दोनों मिलकर इसको करते हैं। हमारे यहाँ डोमेस्टिक tourism मार्ट होता है, उसके अंदर राज्य सरकार भरपूर हिस्सा लेती है और बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन करती है, उनके आशीर्वाद से ही संभव हो पाता है।
जी
जो हमारे टूर ऑपरेटर, होटेलियर्स पूरे india के अंदर और विदेशों के अंदर भी जो प्लान कर रहे हैं, जो पहले भी करते थे कि रोड शोज करें, tourism को बढ़ावा दें, Rajasthan को बढ़ाएं, इसमें सरकार की मदद के बिना ये असंभव है।
जी
तो सरकार का जहां तक संबंध है, जो पर्यटन विभाग का संबंध है, पर्यटन विभाग को मैं सलाम करता हूं कि उनकी वजह से, उनकी सजगता की वजह से, उनके समर्पण भाव की वजह से आज पर्यटन इस स्तर पर पहुंचा है कि ये पर्यटन Rajasthan का एक पर्याय बन चुका है, यहाँ की Industry की रीढ़ की हड्डी बन चुका है, सबसे प्रमुख Industry हो चुका है।
जी जी
तीस लाख लोग यहाँ पर्यटन से जुड़े हुए हैं। एक पर्यटक जब हिंदुस्तान में आता है तो वो करीब उनचालीस लोगों को रोजगार देता है। और पर्यटन ही एक ऐसा Industry है, आप ध्यान से सुनिएगा इस बात को, पर्यटन एक ऐसी Industry है जिसके अंदर इन्वेस्टमेंट बहुत कम है और रिटर्न बहुत ज्यादा है, क्योंकि डॉलर ये कमा के देता है बिना कुछ एक्सपोर्ट किए हुए।
जी
अगर आप कोई स्टील फैक्ट्री वगैरह लगाएंगे तो आपको स्टील बाहर एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, तब जाके आपको डॉलर मिलेगा। Tourism के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। Tourism के अंदर आपको अपने मॉन्यूमेंट, अपनी Hotel दिखानी, अपना ज्ञान बांटना है और उसके एवज में आपको डॉलर लेना है, वो डॉलर सरकार को आता है। तो ये बहुत बड़ी एक Industry है, इसके ऊपर सरकार को बहुत ज्यादा ध्यान देना चाहिए। ये प्रमुख Industry है, इसको प्रमुखता देनी चाहिए, ये मेरा मानना
बिल्कुल आपने सही कहा कि पर्यटन उद्योग तेल उद्योग के बाद सबसे ज्यादा डॉलर अर्निंग बिजनेस है, सबसे ज्यादा व्यवसाय देने वाला बिजनेस है। और सबसे बड़ी बात यह है कि पर्यटन उद्योग में कोई पॉल्यूशन नहीं होता।
है। एग्जैक्टली।
तो तो इन सब चीज इन सब चीजों के साथ आ, हम विदा लेने से पहले दुआ करते हैं कि जी I T B जैसे जो बड़े आयोजन है, I T B Berlin जैसे आयोजन है और R D T M Rajasthan domestic travel mart जो है, ये तीनों जल्दी से हम इस महामारी से विजयी हों, हम इस पर काबू पा सके और आप इन तीनों आयोजनों को भली भांति से अच्छी तरह कर सके। आज इस कार्यक्रम को समापन से पहले मैं अनुरोध करूंगा कि आप जो हमारे श्रोता जो सुन रहे हैं या दर्शक जो देख रहे हैं, उनको कोई ऐसा संदेश दें कि हम सब मिलकर इस महामारी से विजय पा सके और आने वाला जो सीजन हो उसकी तैयारी कर सके, पर्यटन क्षेत्र वापस फले फूले और वापस वही खुशहाली पर्यटन क्षेत्र में आए। उसके लिए जनता के नाम कोई संदेश देना चाहते हो, अपने व्यवसायियों के नाम से, जो आज की जिनको मोरल बूस्ट की बहुत जरूरत है। होटलियर्स का धंधा नहीं है, गाड़ी वालों के पास धंधा नहीं है, टूर ऑपरेटर के पास धंधा नहीं है, किसी का नहीं है, रेस्टोरेंट्स वालों के रेस्टोरेंट बंद है। तो ऐसे समय में उस कठिन परिस्थिति में एक बढ़िया संदेश जो आप समाज को, परिवार को, जो जो सुन रहे हैं उनको देना चाहते हो तो वो दें और इस कार्यक्रम का समापन करें।
देखिए कौशिक साहब, हमारे शास्त्रों में लिखा है कि जहां सुमति तहां संपत्ति नाना। तो सुमति रखनी बहुत जरूरी है इस समय के अंदर। ये बहुत ही विकट समय है, विकराल समय है। किसी ने भी अपने जीवन काल में, जो इस पृथ्वी पर आज जिंदा है, उसने अपने जीवन काल के अंदर ऐसी विपदा कभी नहीं देखी, Global वायरस को कभी नहीं देखा। ये पहली बार हुआ है हमारे जीवन काल में। पहले हुए हैं बट हमारे जीवन काल में पहली बार हुआ है। हमें संयम की बहुत आवश्यकता है। समय मिला है परिवार के साथ क्वालिटी टाइम गुजारने का, क्वालिटी टाइम गुजारे परिवार के साथ, हाथ बटाए काम में घर के अंदर, बच्चों के साथ समय दें। और जब तक आप परिवार के साथ हैं, पूजा पाठ करें, जिस भगवान को, जिस धर्म को आप मानते हो उसका अनुसरण करें। कल से नवरात्रि लागू होने वाले, एक नववर्ष है हमारे लिए, इसके लिए मैं सबको शुभकामनाएं भी देता हूं और सबसे निवेदन करता हूं कि सरकार की जो जो गाइडलाइन निकलती हो, चाहे केंद्र की हो चाहे राज्य की, उसको पत्थर की लकीर समझ के नापें और उसको संयम के साथ उसको फॉलो करें, क्योंकि सरकार को पता है कि क्या विषम स्थितियां हैं और क्या आने वाली है, उसी के तहत सरकार निर्धारण करती है। उन्होंने पुलिस को और मेडिकल टीम्स को सजगता के साथ हमारी सुरक्षा और सेवा के लिए लगा रखा है। उनके प्रति हम समर्पण भाव दिखाएं, उनका आदर करें, उनका सम्मान करें और वो जो कहें हम वो करें और जरूरत पड़ने पर हम उनकी मदद के लिए आगे आए तो जरूर आगे आए, लेकिन घर से बाहर नहीं निकले। अभी सरकार ने घर में रहने को बोला है तो हमें घर में रहना है, चाहे भली एक समय रोटी खा लें, कम खा लें, लेकिन संयम रखें। संयम, सद्बुद्धि रखना बहुत जरूरी है। कलेश से दूर रहें और कोई फालतू की बात नहीं करें, सुंदर बातों की चर्चा करें ताकि जीवन में सुंदरता है जो हम मिस कर गए थे इतने सालों में, दौड़ भाग की जिंदगी में, आज एक सुकून का समय भी मिला है, साथ में चिंता का विषय भी है और ये चिंता सुकून से ही दूर हो पाएगी। इसलिए अच्छे विचार रखें, सद्विचार रखें।
बहुत अच्छी बात कही आपने। वही हुआ, एक मुझे एक गुजरात पर्यटन का जो एक टैगलाइन है वो याद आती है, कुछ दिन तो गुजारिए गुजरात, गुजरात में, कुछ दिन तो गुजारिए घर में, home tourism. Let us hope कि जी आप आप बोलिए।
एक शे, एक शेर याद आ रहा है संजय जी, एक शेर याद आया मुझे कि ये जो Coronaviras है ना, ये एक सड़क पे पत्थर पड़ा हुआ पत्थर है जिसको जिसके हमारे पांव से ठोकर लग गई है।
जी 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 जी
तो इस पे किसी ने खूब कहा था कि ठोकर खाकर भी न संभले तो नसीब उनका, ठोकर खाकर भी न संभले तो नसीब उनका, राह के पत्थर तो अपना फर्ज अदा करते हैं।
जी <laughs> वाह, बहुत बढ़िया, वाह वाह। तो चलिए आज हम इसी चर्चा को यहीं समाप्त करते हैं। आपने अपना समय गुजारा, आपने अपना समय दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आगे एक बार फिर कभी मुलाकात होगी। नमस्कार, धन्यवाद, जय Bharat.
बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
Thank you, thank you sir, thank you so much, thank you.